अगर आप 1 साल से प्रभु में हो, 3 साल से प्रभु में हो, 5 साल से प्रभु में हो, 10 साल से प्रभु में हो, और उसके बावजूद भी अगर आप देखते हो कि यार मेरे जीवन में जैसा आशीष होनी चाहिए वैसा नहीं है, जैसा मुझे बढ़ना चाहिए मैं वैसा नहीं बढ़ रहा हूं, जैसे मेरी आर्थिक उन्नति होनी चाहिए, जैसे मेरी आत्मिक उन्नति होनी चाहिए, जैसे मेरी भौतिक उन्नति होनी चाहिए, जैसे जॉब में मेरी उन्नति होनी चाहिए, जैसे मेरा बिजनेस बढ़ना चाहिए, जैसे मेरा फाइनेंस बढ़ना चाहिए, मेरी प्रतिष्ठा जैसी बढ़नी चाहिए, मेरी मिनिस्ट्री जैसी बढ़नी चाहिए, मैं वैसा नहीं बढ़ पा रहा हूं। अगर यह बात है तो आपको रुकना पड़ेगा और आपको सोचना पड़ेगा रीजन क्या है। <clears throat> मेरे साथ में निकाले निर्गमन उसका 12 अध्याय और उसका 35 और 36 वचन को मैं आपके सामने में पढ़ता हूं, आप ध्यान से सुनिएगा। इजरायलियों ने मूसा के कहने के अनुसार मिस्रियों से सोने चांदी के गहने और वस्त्र मांग लिए, और यहोवा ने मिस्रियों को अपनी प्रजा के लोगों पर ऐसा दयालु किया कि उन्होंने जो जो मांगा वह सब उनको दिया। इस प्रकार इजरायलियों ने मिस्रियों को लूट लिया। मेरे प्रियो, मैं आपको बता दूं, पिता परमेश्वर ने इजरायलियों को मिस्र से निकलने से पहले उनको मिस्र का सारा धन और सारी संपत्ति जो थी वो इजरायलियों को दे दी। और अब इजरायली लोगों ने मिस्रियों से सोना, वो चांदी का गहना और वस्त्र, नए नए वस्त्र को मांग लिया। भजन संहिता 105 में अगर आप पढ़ते हैं, 105 अध्याय में अगर आप पढ़ते हैं तो वहां पे लिखा हुआ है कि इजरायली लोग सोना चांदी का गहना और वस्त्र लेकर के जब मिस्र से निकले तो उनमें से कोई भी गरीब नहीं था और निर्बल नहीं था। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? मतलब जब वो लोग मिस्र में थे, जब वो लोग मिस्र में थे, जब वो लोग परमेश्वर को नहीं जानते थे, जब उन्होंने परमेश्वर को नहीं पुकारा था, उस समय में जो इजरायलियों की स्थिति परिस्थिति थी ना, उनके ऊपर में श्राप था। वो गरीब थे, वो कर्ज में थे, वो आर्थिक घटी कमी में थे, वो पाप में थे, वो श्राप में थे, वो बीमारियों में थे, वो दुर्बलताओं में थे, वो सब प्रकार के कष्ट और पीड़ाओं में थे। लेकिन जैसे ही इजरायली लोगों ने सच्चे परमेश्वर को पुकारा, सच्चे परमेश्वर ने उनकी पुकार को सुना, अपने दास मूसा को भेज दिया। मूसा के माध्यम से इजरायलियों को परमेश्वर ने छुटकारा दिया, चंगाई दिया, आशीष दिया, पाप से छुटकारा दिया, श्राप से छुटकारा दिया और आशीष दे करके उनका उद्धार किया। और बात यहीं पर खत्म नहीं हो गई, बात यहीं पर खत्म नहीं हो गई, परंतु मेरे प्रियो, जब ही आप पाप से, श्राप से, बीमारी से, दुर्बलता से, कर्ज से, आपकी सारी प्रॉब्लम से सबसे पहले परमेश्वर आपको छुटकारा देता है। जैसे ही आप छुटकारा पा लेते हो, उसके बाद का नेक्स्ट स्टेप होता है कि खुदावंत आपके जीवन में फाइनेंशियली ब्लेसिंग को रिलीज करने लग जाता है, वो प्रॉस्पेरिटी को रिलीज करने लग जाता है यीशु मसीह के नाम में। समझ में आ रहा है? इजरायलियों को जो सबसे आखिरी जो आशीष मिली थी, जो सबसे आखिरी की जो आशीष थी ना, उद्धार पाने के बाद की जो आशीष थी, वो थी संपन्नता, वो थी अमीरी। मिस्र से निकलते निकलते इजरायली लोगों ने सोने चांदी के गहने और नए वस्त्र परमेश्वर ने उनको दिए। और जब वो निकले तो भजनकार का लिखने वाला लिखता है, जब वो निकले उनमें से कोई गरीब नहीं था, उनमें से कोई निर्बल नहीं था। लेकिन पहले वो लोग गरीब थे और पहले निर्बल थे, लेकिन जब निकले मेरे प्रियो तो उनमें से कोई गरीब नहीं था और कोई निर्बल नहीं था। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? पहले क्यों गरीब थे, पहले क्यों निर्बल थे? क्योंकि वो परमेश्वर को नहीं जानते थे, परमेश्वर को नहीं पुकारे थे, परमेश्वर के पीछे नहीं चलते थे। समझ में आ रहा है? अब क्यों उनके लाइफ में संपन्नता है, उनके जीवन में आशीष है? अब क्यों वो निर्बल नहीं है, अब वो गरीब नहीं है? क्या कारण है? क्योंकि अब वो परमेश्वर को पुकारते हैं और अब वो परमेश्वर के पीछे चलते हैं और परमेश्वर जैसा कहता है वो ऐसा करते हैं। अर्थात 100 बात की एक बात, अब इजरायली लोग अपनी इच्छा अपनी योजना से चलना बंद कर दिए, परमेश्वर की इच्छा परमेश्वर की योजना के प्रति अपना जीवन समर्पित कर दिए। और जैसे ही इजरायलियों ने अपना संपूर्ण जीवन परमेश्वर को समर्पित किया तो परमेश्वर का योजना, परमेश्वर का इच्छा इजरायलियों के ऊपर में पूरा हुआ। और जब पूरा हुआ तो वो इच्छा और योजना क्या थी? मेरे बच्चे संपन्न हो जाएं, आशीषित हो जाएं, सफल हो जाएं, स्वस्थ हो जाएं, किसी भली वस्तु की उनको कोई घटी कमी ना होने पाए, यीशु मसीह के सामर्थी नाम में, आमीन। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? जब इजरायली लोग मेरे प्रियो परमेश्वर से जब उन्होंने धन पाया, संपत्ति पाई, अब वो अमीर हो चुके हैं, अब वो संपन्न हो चुके हैं, अब उनको कपड़े की कमी नहीं है, उनको सोना चांदी गहने की कमी नहीं है, परमेश्वर ने उनको दे दिया, उनको कोई कमी नहीं है। आपको मालूम है मेरे प्रियो, बाइबल में लिखा हुआ, अगर आप हग्गई की पुस्तक 2 अध्याय और उसके 8 वचन को अगर आप पढ़ते हैं तो वहां पर ऐसा लिखा हुआ है, परमेश्वर कहता है कि सोना मेरा है और चांदी भी मेरी है, परमेश्वर कहता है। समझ में आ रहा है? इस पृथ्वी के ऊपर में सोना और चांदी को क्रिएट करने वाला, उसकी सृष्टि करने वाला परमेश्वर है। कितने लोगों को समझ में आ रहा है?
भजन संहिता, मैं कंफर्म नहीं हूं, लेकिन भजन संहिता 24 अध्याय और उसके एक वचन में ऐसा लिखा हुआ है कि पृथ्वी के ऊपर जो कुछ भी है वह सब यहोवा परमेश्वर का है। समझ में आ रहा है? इस पृथ्वी के ऊपर में जो कुछ भी आप देखते हो, जो कुछ भी है ना, वो सब यहोवा परमेश्वर का है। यहां तक के साइंटिस्टों की बुद्धि, मेडिकल डॉक्टर की बुद्धि, टेक्नोलॉजी की बुद्धि, इंजीनियर की बुद्धि, ये बुद्धि देने वाला भी परमेश्वर यहोवा है। बाइबल में लिखा हुआ है ये सब परमेश्वर का है, सब कुछ परमेश्वर का है। समझ में आ रहा है? लेकिन जो परमेश्वर की इच्छा और योजना के लिए अपने जीवन को समर्पित करता है और उसकी इच्छा, उसकी योजना को पूरी करता है और सही रीति से उसके पीछे में चलता है, याद रखना परमेश्वर उसको उगता सूरज और भोर का तारा बना देता है, उसको सफल बनाता है, संपन्न करता है मेरे प्रियो, और उसको ऊंचे पर लेकर के जाता है, ऊंचे पर उसको लेकर के जाता है। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? जब परमेश्वर ने इजरायलियों को जब मिस्र से निकाला, वो अमीर होकर के, स्वस्थ होकर, संपन्न होकर के निकले थे। और उसके बाद में मेरे प्रियो परमेश्वर की अगुवाई में, परमेश्वर के पीछे पीछे जो इजरायली लोग थे वो कहाँ जा रहे थे? कनान देश जा रहे थे। लेकिन कौन से रास्ते से होकर? जंगल के रास्ते से होकर के जा रहे थे। और आपको मैं बता दूं, ऐसा ऐसा जंगल था वो जो मरुस्थलीय और रेगिस्तानी जैसा जंगल, जहां पर तालाब नहीं था, जहां पर नदी नहीं थी, जहां पर पोखर नहीं था, जहां पर झरना नहीं था, जहां पर पानी नहीं था। और जब इजरायली लोग जब जंगल ही जंगल जा रहे थे तो उनको पीने के लिए पानी नहीं मिला। उन्होंने परमेश्वर को पुकारा और तुरंत परमेश्वर ने चट्टान से जल की नदियां बहा दी। जंगल में चट्टान से उन्होंने जल की नदियां को बहा दिया परमेश्वर ने। और वो इजरायली जंगल में जहां पर पानी नहीं, जहां पर सूखा पड़ा हुआ था, वहां पर इजरायलियों को परमेश्वर ने मन माना पानी पिलाया, कोई प्यासा नहीं था। जबकि जंगल के अंदर में मेरे प्रियो पानी नहीं था, लेकिन परमेश्वर ने चट्टान से पानी बहा दिया था। यह आश्चर्यक्रम था। किसके लिए? इजरायलियों के लिए। इजरायलियों ने पुकारा, परमेश्वर हमको प्यास लग रही है, हमको पानी चाहिए। परमेश्वर ने चट्टान से पानी निकाला और क्या हुआ? वो लोगों ने मनमाना पिया। अब जंगल में मेरे प्रियो कहाँ का राशन, जंगल में उनको कहाँ का राशन मिलेगा, कहाँ का आटा मिलेगा, कहाँ का मैदा मिलेगा, कहाँ का तेल मिलेगा, कैसे खाना बनाएंगे, कैसे पेट भरेंगे? परमेश्वर को पुकारे, प्रभु जंगल में तो कुछ भी नहीं है। तो बाइबल बताती है कि परमेश्वर ने अपने स्वर्ग को खोला और वहां से मन्ना बरसाने लगा। और जब मन्ना बरसने लगा तब मूसा ने कहा, इजरायलियों ये है वो भोजन जो परमेश्वर स्वर्ग से तुम्हारे लिए गिराता है। और इजरायली लोगों जब तक जंगल में थे तब तक उन्होंने स्वर्ग का भोजन खाया, जिसको स्वर्गदूतों का भी भोजन कहा जाता है। उन्होंने स्वर्गदूतों का भोजन खाया, उन्होंने स्वर्ग का भोजन खाया, और वो भी मन माना खाया और पेट भर खाया। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? उसके बाद बाद में इजरायली लोग मूसा को कहते हैं कि मूसा, परमेश्वर पानी तो पिला सकता, पानी पिला दिया, परमेश्वर हमको रोज का भोजन दे रहा है, सुबह शाम का भोजन दे रहा है, क्या इस जंगल में परमेश्वर हमको मांस खिला सकता है, चिकन मटन खिला सकता है? परमेश्वर हमको चिकन मटन मछली अंडा खिला सकता है परमेश्वर हमको? मूसा ने परमेश्वर को पुकारा और फिर परमेश्वर ने सुना और परमेश्वर ने पूर्वी हवा चलाई और ऐसी हवा चलाई कि वो जो बटेर होता है, बटेर मालूम है ना, बटेर, तीतर, बटेर बटेर बटेर, ऐसी पूर्वी हवा चलाई कि जो बटेर, जो पक्षी थे, वो लाखों करोड़ों की संख्या में इजरायलियों के डेरे के पास में आ आकर के उड़ करके गिरने लगे। और इजरायली लोगों ने उस बटेर को इकट्ठा किया और उसको पकाया और मांस खाया। और लिखा हुआ है भजन संहिता 78 में वो लिखा हुआ है कि मन माना पानी पिया, मन माना भोजन खाया, मन माना मांस खाया, इतना खाया कि उनकी कामना पूरी हो गई, मन की इच्छा पूरी हो गई, तृप्त हो गए, नाक से निकलते तक उन्होंने खाया। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? कितने लोगों को समझ में आ रहा है? हाँ? और आपको मालूम है, आपको मालूम है, और यहां पर मेरे प्रियो कई ऐसे लोग हैं जो परमेश्वर को पुकारते रह जाते हैं, पुकारते रह जाते हैं, लेकिन कोई उत्तर नहीं आता। कोई पानी नहीं, कोई भोजन नहीं, कोई जॉब नहीं, कोई बिजनेस नहीं, कोई विवाह की आशीष नहीं। लोग पुकारते रह जा रहे हैं लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। और आप देखो, यहां पर आप देखो, इजरायली लोग जंगल में पानी पुकारे, चट्टान से पानी निकल गया। परमेश्वर ने भोजन पुकारा, स्वर्ग से भोजन गिरने लगा। परमेश्वर ने मांस पुकारा, परमेश्वर ने क्या क्या पूर्वी हवा चलाई, बटेर आए और इतने बटेर की मन माना खाया। बाइबल में वहां पर एक चीज लिखा हुआ है, मालूम क्या? मन माना पिया, मन माना खाया। परमेश्वर ने उनकी मनोकामना को पूरी किया, मन भर कर लिखा हुआ है। कितने लोग को समझ में आ रहा है? मैं आपसे पूछता हूं, क्या आप इतने आशीषित हैं कि आप ये बोल सके कि मन माना आशीष मेरे को मिल रहा है, मन भर के आशीष मेरे को मिल रहा है, मैं मन भर के खाता हूं एक से एक चीज, मन भर के कपड़ा है मेरे पास, मन भर करके सब कुछ है मेरे पास? कोई बोल सकता है? आपको मैं बता दूं, वो व्यक्ति बोल सकता है, वो व्यक्ति बोल सकता है जो अपनी इच्छा अपनी योजना पे नहीं चलता, जो परमेश्वर की इच्छा और परमेश्वर की योजना पे चलता है, वही व्यक्ति ये गवाही दे सकता है कि मन माना कपड़े मेरे पास, मन माना सोना, मन माना चांदी, मन माना पैसे, मन माना कार, सब कुछ मेरे पास मन माना। परमेश्वर ने मेरे सारे मनोरथों को पूरा कर दिया है। बाइबल में लिखा हुआ है कि परमेश्वर कहता है, तू मुझको अपने सुख का मूल जान तो मैं तेरे मनोरथों को पूरा करूंगा। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? कितने लोगों को समझ में आ रहा है? अगर आपका सुख परमेश्वर है, आपका प्रेम परमेश्वर है, आपके जीवन में महत्वपूर्ण परमेश्वर है, आप परमेश्वर को अपने जीवन में प्राथमिकता देते हो, परमेश्वर आपके सारे सपने पूरे कर देगा, आपके सारे दर्शन पूरे कर देगा, आपके सारे लक्ष्य पूरे कर देगा, परमेश्वर आपके मनोरथों को पूरा कर देगा यीशु मसीह के नाम में।
कितने लोगों को समझ में आ रहा है? लेकिन अगर आपका सुख नौकरी है, आपका सुख बिजनेस है, आपका सुख पैसा है, आपका सुख धन है, आपका सुख बच्चे हैं, आपका सुख संसार है, आपका सुख घूमना फिरना है, आपका वो सुख है, तो आप परमेश्वर के पास क्यों आते हो? परमेश्वर के पास तो इसलिए आते हैं, प्रभु थोड़ा सुख, संसारिक सुख थोड़ा और बढ़ा दे, पैसा बढ़ा दे, ये सब बढ़ा दे प्रभु, इसलिए परमेश्वर के पास आते हैं। तो इसका मतलब प्रश्न है कि क्या परमेश्वर आपके जीवन का सुख नहीं, परमेश्वर आपका प्रेम नहीं? नहीं, वो तो हम लेने के लिए आते हैं, और जब हमारा स्वार्थ पूरा हो जाता है उसके बाद में बोलते हैं ओके बाय, फिर मिलेंगे यीशु। जब कमी होगी ना आपकी याद आ जाएगी हमको, अभी आपने भरपूरी से दिया है। याद रखो मेरे प्रियो, जिस दिन परमेश्वर आपके जीवन का सुख बन गया, आपके जीवन का अगर वो प्रेम बन गया, तो मैं सही कहता हूं आपको, दुनिया आपके विषय में बोलने लगेगी, यार तू कल कैसा था, आज तेरे को कहां, आज तेरे को क्या हो गया कि सब कुछ तेरे पास में है, तू सफल है, तू संपन्न है, तू आशीषित है, तू बढ़ रहा है, क्या हो गया? और आपको सिर्फ एक, आपको मैं बता दूं, वो रीजन यह है कि कहीं आप अपनी इच्छा और अपनी योजना पर तो नहीं चल रहे हैं, कहीं आप अपने मन के अनुसार जीवन तो नहीं जी रहे हैं। मैं आपको फिर कहता हूं मेरे प्रियो, अगर आप अपना तन प्रभु को दे देंगे, अपना मन प्रभु को दे देंगे, यहां तक के अपना धन प्रभु को दे देंगे, तो जानते हैं प्रभु क्या करेगा? आपके तन को, आपके मन को, आपके धन को इतनी आशीष देगा, इतनी आशीष देगा कि दुनिया गवाही देगी कि यह व्यक्ति बहुत आशीषित है। अपनी इच्छा अपनी योजना पे नहीं मेरे प्रियो, खुदा की इच्छा और खुदा की योजना पे चलो। मैं आपको बता दूं, रोटी, कपड़ा, मकान, जॉब, बिजनेस, मैरिज, संतान, पैसा, प्रॉपर्टी, किसी बात की आपको कमी नहीं होगी। खुदा ने खुद बोला, उत्तम से उत्तम पदार्थ, उत्तम से उत्तम भोजन दे करके मैं तुझको ब्लेस करूंगा यीशु मसीह के नाम में।